Back to my YouTube channel the Bengal trader. चलिए फटाफट से टॉपिक शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है NISM का कंटिन्यूएशन पार्ट चैप्टर सिक्स का। ऑप्शंस का, स्ट्रेटजीज का हमने सब कुछ बात कर लिया है लास्ट चैप्टर पे। इनकेस अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं एक काम करता हूँ, ऊपर आई बटन में ना पूरा प्लेलिस्ट डाल देता हूँ, एक के बाद एक, एक के बाद एक, पूरा प्लेलिस्ट है NISM 8 यानी EQUITY DERIVATIVES का। जाके एक बार आप लोग देख लीजिए, ताकि क्या होगा ना, आप शुरू से देखेंगे तो हर एक चीज़ आपको क्लियर आ जाएगा। और जो लोग एक्सपर्ट है उनको तो कुछ चाहिए ही नहीं, वो लोग जब जहाँ से भी देखेंगे समझ जाएंगे। <laughs> तो उनके लिए जोक्स अपार्ट, उनके लिए आप देख सकते हैं कहीं से भी। ये थोड़ा सा अलग चैप्टर है, ये ट्रेडिंग सिस्टम्स के बारे में चैप्टर है। तो ये जो लोग मतलब, अ, पूरी तरीके से सब कुछ जानते हैं वो लोग भी फिर से देख सकते हैं, ताकि आप लोगों का एक बार रिवाइज हो जाए चीज़ें कैसे वर्क होता है। ठीक है, फटाफट से चालू करते हैं। और एक चीज़, वीडियो को पूरा देखिए, आप चाहे तो स्पीड बढ़ा के देखिए, कोई दिक्कत नहीं, आपको जिस स्पीड पे पसंद आता है उस स्पीड पे देखिए, लेकिन स्किप करके मत देखिए। क्या है ना, मिडिल मिडिल में मुंह से ऐसा बात निकल जाता है, अनस्क्रिप्टेड वीडियो है दोस्तों, तो मिडिल में कुछ ऐसा निकल जाएगा जो आपके ट्रेडिंग करियर में बहुत हेल्प करेगा। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये कुछ भी प्लान्ड नहीं है, मैं पढ़ता जाऊंगा, बताते जाऊंगा, जो मुझे आता है मैं आपको सिखा दूंगा। तो मिडिल में कुछ अगर निकल जाता है मेरे मुंह से जो कि आपको लिए शायद हेल्पफुल बेनिफिशियल हो सकता है, तो इसके लिए स्किप करके मत देखिए, स्पीड बढ़ा दीजिए, लेकिन पूरा वीडियो देखिए। अच्छा, और एक चीज़ पर्सनल, ये एक ओपिनियन है, मुझे ऐसा फील होता है दोस्तों, for, uh, starting a trading career everyone should work at least of six months with any bank और ट्रेडिशनल ब्रोकर। क्यों? क्योंकि आप अगर as a dealer base level root level से काम करेंगे ना, तो आपको मार्केट का फुल एक सिनेरियोस पता चलेगा कि कितने लोग, कितने टाइप्स के लोग हैं जो हज़ार परसेंट भी प्रॉफिट बुक नहीं करते, जो दो परसेंट भी बुक करते। आपको इंसान का साइकोलॉजी के बारे में पता चलेगा, आपका बहुत बहुत ज़्यादा डेवलप होगा आपका माइंडसेट अगर आप एक ग्रुप मतलब एक रूट लेवल पे काम करते हैं। तो मुझे ऐसा फील होता है हर किसी को छः महीने अपने कैरियर के स्टार्ट में किसी ब्रोकर के साथ काम करना चाहिए। उसके बाद आप आपके रास्ते जा सकते हैं, लेकिन at least five to six months दीजिए, खुद के बारे में जानिए और दूसरों के बारे में जानिए, कैसे ये मार्केट वर्क होता है, कैसे मार्केट में तरह तरह के लोग हैं जो दस करोड़ का भी पोजीशंस बना सकते हैं, एक परसेंट प्रॉफिट ना लेके भी, कितने सारे ट्रेडर्स होते हैं, किस तरह के, आपका बहुत बहुत हेल्प हो जाएगा, आपका खुद का स्टाइल डेवलप हो जाएगा। ठीक है, बहुत हो गया लेक्चर, अभी चालू करते हैं चैप्टर पे। चैप्टर सिक्स क्या है? इंट्रोडक्शन टू ट्रेडिंग सिस्टम्स। ठीक है, introduction to trading system, trading system के ओवरव्यू में ये एक चैप्टर है। तो यहाँ पे ये जो इतना सारा पैराग्राफ है, यहाँ पे बस रीडिंग के अलावा कुछ है नहीं, तो आप लोग ये वाला चीज़ एक बार रीडिंग पढ़ लीजिए, मैं मेन पार्ट पे आता हूँ। ठीक है, यहाँ पे लिखा है कि कैसे ट्रेडिंग चैप्टर्स आते हैं, बीएसई है, N, M X, M C X है, एनएसई है, कितने तरह के स्टॉक मार्केट्स है हमारे यहाँ पे, ये सब आप लोगों को पता ही होगा। ठीक है, तो ये सब आप एक बार रीडिंग पढ़ लीजिए। यहाँ से मेन चीज़ चालू होता है।
Entities in the trading system. Trading system में कितने तरह के लोग होते हैं, ठीक है। Trading members, trading cum clearing members, professional clearing members, self clearing members, participants. सबसे पहले पार्टिसिपेंट्स को बता देते हैं, जो कि आप और हम हैं, ठीक है, जो कि आप है और हम हैं, ये वाला पार्ट हो गया। पार्टिसिपेंट्स कौन है? आप, हम, हर तरह के local traders, retail traders. Okay, बात आता है ट्रेडिंग मेंबर्स कौन है। इस पे कोई कंफ्यूजन मत लीजिए, ट्रेडिंग मेंबर्स हम नहीं है, हम ट्रेडिंग मेंबर्स नहीं है, हम है पार्टिसिपेंट्स। ट्रेडिंग मेंबर्स उन तरह का ट्रेडिंग मेंबर्स, एक्चुअली अभी ट्रेडिंग मेंबर्स बहुत घट गया है। आप चाहे तो गूगल पे एक बार सर्च करके देख सकते हैं एनएसई की लिस्ट पे आपको मुश्किल से 50 ट्रेडिंग मेंबर्स मिलेंगे। ट्रेडिंग मेंबर्स वो लोग होते हैं जो खुद का ट्रेडिंग अकाउंट देखते हैं, जो खुद पार्टिसिपेंट होते हैं, जो खुद का ट्रेडिंग अकाउंट देखते हैं, उसके साथ साथ उनके पास अपने क्लाइंट्स का ट्रेडिंग अकाउंट्स का एक्सेस होता है, ठीक है। यहाँ पे समझने की बात एक है, बहुत सारा समझने की बात है, आप ध्यान से सुनिए। पार्टिसिपेंट से हम और आप, ट्रेडिंग मेंबर्स वो है जो खुद का भी देखते हैं अकाउंट, तो उसके साथ साथ उनका क्लाइंट, अगर मैं उस ट्रेडिंग मेंबर का क्लाइंट हूँ तो वो मेरा भी अकाउंट देख पाएगा, मेरे बिहाफ पे भी ट्रेड कर पाएगा, ठीक है। ये होता है ट्रेडिंग मेंबर्स। अभी आप बोलेंगे कि तो हर कोई ट्रेडिंग मेंबर हो गया ना जिनके पास हम ट्रेड करते हैं, नहीं, वहां पे एक किक है, एक थोड़ा सा चेंजेस है, वो चैप्टर जैसे जैसे ग्रेजुअली हम बढ़ते रहेंगे तब हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। ट्रेडिंग मेंबर्स कौन होते हैं? They are the members of stock exchange, they can trade either on behalf of their clients और ऑन their own account, ठीक है। Exchange assigns a trading member ID to each of its trading member. एक ट्रेडिंग आईडी होता है, उससे वो खुद का ट्रेडिंग और दूसरे का ट्रेडिंग भी देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक रीडिंग है, एक बार आप पढ़ लीजिए। बहुत कम अभी ट्रेडिंग मेंबर बचा हुआ है, ठीक है। Unique trading member is common of all users particular member, therefore it functions as a reference to all. ये आप रीडिंग पढ़ लीजिए, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, बस टॉपिक को समझिए, ठीक है। Trading member is responsible to maintain adequate control over persons having access to the firm's user IDs, ठीक है। मतलब एक फर्म हुआ, वो ट्रेडिंग मेंबर हुआ, वो खुद का ट्रेडिंग भी देख रहा है, दूसरों का ट्रेडिंग भी देख रहा है, उसके फर्म का जो जो ट्रेडिंग मेंबर्स का पार्टिसिपेंट्स है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट आता है ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर्स। ये कौन होते हैं? ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर्स होते हैं, देखिए जो ट्रेडिंग मेंबर्स होते हैं उनके पास क्लियरिंग का राइट नहीं होता है, वो क्लियर नहीं कर सकते, वो पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर सकते, वो पोजीशंस बिल्ड कर सकते, लेकिन पोजीशन स्क्वायर ऑफ बिल्ड के बाद जो रिस्क का टीम क्लियर करता है वो उसका राइट एक ट्रेडिंग मेंबर के बाद पास नहीं होता। अब यहाँ पे बहुत सारा वास्ट क्वेश्चन आता है, रिस्क टीम क्या है, रिस्क मैनेजमेंट क्या है, वो आपके सिलेबस के बाहर है, इतना कुछ मत लीजिए अपने दिमाग में, आप ट्रेडिंग करना भूल जाएंगे, आप लास्ट पे आप रिस्क पे चले जाएंगे, तो उतना आपको जानने की जरूरत नहीं है। जरूरत तो है, कुछ भी जरूरत के बिना नहीं है, लेकिन अभी उसका टाइम नहीं है आपका, तो बाद में वो लोग आप इंसाइक्लोपीडिया से देख लीजिए या किसी और डेडिकेटेड वीडियो आ जाएगा। ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर्स और ट्रेडिंग मेंबर्स में फर्क इतना ही होता है, ट्रेडिंग मेंबर्स जो होते हैं उनके पास क्लियरिंग राइट्स नहीं होता, और ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर्स जो होते हैं वो ट्रेड्स क्लियर कर सकते हैं। मतलब ट्रेड जब स्क्वायर ऑफ हो गया, जब एंड ऑफ द डे सब कुछ पोजीशंस एकदम हो गया है, तब क्लियर ऑफ तो होता है ना आपको, तो नेक्स्ट दिन आपका पोजीशंस नहीं दिखता इंट्राडे में जो कर रहे हैं या फिर जो होल्डिंग में आप सेल किए तो नेक्स्ट दिन तो वो पोजीशन नहीं दिखता, वो क्लियर हो चुका है, वो सेटल्ड हो चुका है। तो ये सेटलमेंट वाला प्रोसेस जो होता है वो ट्रेडिंग मेंबर्स के पास अपना राइट नहीं होता, वो होता है ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर्स के पास, ठीक है। तो a clear trading cum clearing members जो होता है, एक क्लियरिंग मेंबर, इसे सीएम भी कहते हैं। एक clearing member is who is also a trading member of the exchange. Such CMs may clear and settle their own proprietary trades, their client trades, as well as, as well as trades of other TMs and custodial participants. मतलब ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर्स हो गए वो लोग, जैसे कि मैं एक एग्जांपल देता हूँ, पार्टिसिपेंट्स हम हैं, ट्रेडिंग मेंबर्स कोई एक फर्म हो गया जैसे कि एबीसीडी फर्म, वो खुद का भी एक आईडी ले लिया, वो खुद का ट्रेडिंग भी देखता है, दूसरों दस का दस बारह लोग का ट्रेडिंग देखता है। जैसे कि मान लीजिए मैं कोई नाम ले लूंगा, बहुत बड़ा कोई यूट्यूबर है, ठीक है, बहुत बड़ा अच्छा बहुत बड़ा पोजीशन बनाता है, वो खुद का भी ट्रेडिंग देखता है, उसके साथ साथ अपने 50-60 क्लाइंट्स का भी ट्रेडिंग देखता है, लेकिन उसके पास सेटलमेंट करने का राइट नहीं है, उसके पास सेटलमेंट करने का राइट नहीं है, तो वो किसी ट्रेडिंग मेंबर को हायर करेगा अपना ट्रेड सेटल करने के लिए। जैसे लाइव एग्जाम्पल हो गया एक ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर, मतलब एक क्लियरिंग मेंबर का एग्जाम्पल हो गया आईएफएसएल, मतलब जो जीरोधा का ट्रेडिंग क्लियरिंग मेंबर है। जीरोधा किसके पास जाता है ट्रेडिंग अपना क्लियर करवाने? आईएफएसएल के पास, ठीक है, ओके। प्रोफेशनल क्लियरिंग मेंबर्स को आ, कौन हो गए? अच्छा, क्लियरिंग मेंबर क्या है? वो एक ट्रेडिंग मेंबर भी है, लेकिन हर ट्रेडिंग मेंबर क्लियरिंग मेंबर नहीं है, लेकिन हर क्लियरिंग मेंबर ट्रेडिंग मेंबर है। ये क्वेश्चन आएगा, is every clearing member as a is a trading member? No. But is every trading member, माफ कीजिए, is every trading member is a clearing member? No. But is every clearing member is a trading member? Absolutely. तो ये सारे ट्रिकी क्वेश्चंस आ सकते हैं। अच्छा, इस वीडियो के नीचे ना दो लिंक दिया हुआ है, मॉक टेस्ट है, जो लोगों का एग्जाम नियर में है आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, मैं और मॉक टेस्ट धीरे धीरे लाता रहूंगा, तो आप नीचे एक बार प्रैक्टिस कर सकते हैं। जब तक हमारा कोर्स खत्म नहीं होता आप वहां से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर्स हो गया, जो लोग दूसरों, अच्छा ट्रेडिंग कम क्लियरिंग मेंबर्स कौन किस किस का ट्रेड सेटल कर सकता है? खुद का, अपने क्लाइंट्स का, दूसरे ट्रेडिंग मेंबर्स का भी, ठीक है, देयर क्लाइंट्स का, खुद का और दूसरे ट्रेडिंग मेंबर्स का। चलिए, प्रोफेशनल क्लियरिंग मेंबर्स, ये लोग कौन होते हैं? ये होते हैं नॉर्मली बैंक्स। जैसे एक्सिस सिक्योरिटीज का प्रोफेशनल ट्रेडिंग क्लियरिंग मेंबर कौन है? एक्सिस बैंक। तो जो बैंक होता है, एसबीआई, एचडीएफसी, कोटक, जितना भी बैंक्स होता है वो प्रोफेशनल क्लियरिंग मेंबर्स है। बहुत सारे discount brokers professional clearing members के पास भी जाते हैं, बहुत सारे discount brokers trading cum clearing members के पास भी जाते हैं। वो उनके बजट के हिसाब से है या फिर उनके रिस्क एपेटाइट, उनके उनका वो हमारा बात नहीं है। लेकिन प्रोफेशनल क्लियरिंग मेंबर्स कौन होते हैं? नॉर्मली बैंक्स होते हैं ये लोग, ठीक है। ये बात इतना याद रखिए बस।
और एक चीज आता है सेल्फ क्लियरिंग मेंबर। ये कौन होता है? कोई ट्रेडिंग मेंबर मान लीजिए कोई खुद का राइट ले लिया, वो बस खुद का ट्रेड सेटल कर सकता है, दूसरों का कुछ नहीं, खुद का ट्रेड। मान लीजिए कीड़ा जग गया किसी को, खुद का ट्रेडिंग आईडी भी ले लिया, ट्रेडिंग मेंबर भी बन गया और खुद का ट्रेड सेटल कर रहा है। तो इस तरह का चीजें बहुत कम होता है, रेयर केस है। बस ये चार चीजें आप लोगों को जानना है। ये चार चीज आप एक बार रीडिंग भी पढ़ लेंगे तो आपको और ज्यादा आसानी होगा। और ये रीडिंग कहाँ से पढ़ेंगे, कोई किताब खरीदने की जरूरत नहीं है। ये जो जो PDF है ये नीचे आपको लिंक पे मिल जाएगा। कुछ लोगों ने मुझे सवाल किया था क्या हमें ऐसा कुछ एक वेबसाइट है वहाँ से 500 या 600 रुपये दे के PDF डाउनलोड करना चाहिए, वाई? मुझे तो समझ नहीं आ रहा है क्यों। मैं जो भी आप लोगों को बता रहा हूँ पूरा मैं दे रहा हूँ, नीचे में मॉक टेस्ट भी धीरे धीरे अभी लाता रहूँगा। तो अगर आपको पैसा खर्च करना ही है तो कीजिए, आप क्या बताए आपको, अगर लेना ही है तो आप ले सकते हैं, लेकिन वो मैंडेटरी नहीं है। आपको एक पैसा खर्च नहीं करके भी आप अच्छी तरीके से ये एग्जाम पास कर सकते हैं। ठीक है, सेल्फ क्लियरिंग मेंबर हमने पढ़ लिया, जो कि सिर्फ अपना खुद का ट्रेड सेटल कर सकते हैं। ठीक है, पार्टिसिपेंट कौन हो गया? Is a client of a trading member, जो कि हम है, जो कि हम है पार्टिसिपेंट्स, बस। अच्छा, market timing of derivative segments. Market timing derivative segments क्या है? सवा नौ से साढ़े तीन, इसमें और कुछ नहीं है बोलने वाला। कॉर्पोरेट हायरार्की, कॉर्पोरेट लाइन पे जब आप घुसेंगे तो तीन हायरार्की होता है, corporate manager, branch manager and dealer. ये एग्जाम डीलिंग के लिए है, ठीक है। Corporate manager, branch manager and dealer. Dealer कौन होता है? अच्छा, एक एक करके बोलते हैं। कॉर्पोरेट मैनेजर कौन होता है? इनके पास, कॉर्पोरेट मैनेजर के पास वो अथॉरिटी रहता है, वो हेयर की पावर रहता है कि वो सारे डीलर, सारे इंडिया, पूरा कंपनी का जितना भी ट्रेड हो रहा है वो उस पर उसको देख पाए, उसको उसके हिसाब से अपना एक्सपोजर बुक का मान लीजिए मतलब जो रूल्स रहता है, मान, पहले पहले के टाइम पे, अभी तो देखिए सेबी बहुत टाइट हो गया है, पहले होता था ना ये ब्रोकर 14 टाइम्स लेवरेज देता है, वो ब्रोकर 500 टाइम्स लेवरेज देता है, वो ब्रोकर कुछ लेवरेज नहीं देता। तो वो वो कौन लाता था? वो लाता था कॉर्पोरेट मैनेजर। कॉर्पोरेट मैनेजर के पास ये पावर होता है कि वो अपना लीवरेज बुक, वो अपना एक्सपोजर बुक, वो अपना मार्जिन, ये सारा डिसाइड करे। जैसे जैसे मैं आपको एक ब्रोकर बता रहा हूँ, एक्सप्रेसो। एक्सप्रेसो में क्या किया है, ऑप्शंस पे लीवरेज दे रहा है। हर कोई नहीं देता है ऑप्शंस पे लीवरेज, तो ऑप्शन पे लीवरेज उसको कौन बना के दिया है? कॉर्पोरेट मैनेजर ने डिसाइड किया है कि हाँ हम एस्प्रेसो यानी शेयर खान की तरफ से ऑप्शंस पे लीवरेज देंगे टू टाइम्स का। ये पावर रहता है कॉर्पोरेट मैनेजर के पास, और वो किसी का भी ट्रेड देख सकते हैं, जो यहाँ पे लिखा भी है, trade related activities, order related activities, ठीक है। वो ऐसा भी कर सकता है जिसे हम front running illegal authority activity है, फिर भी बोल सकता हूँ मैं। कॉर्पोरेट मैनेजर देख रहा है किसी कोई व्यक्ति उसके ऑर्गेनाइजेशन से सौ करोड़ का रिलायंस बाई कर रहा है, समझ सकते हैं ना, इतना इंफॉर्मेशन उसके लिए काफी है कुछ लफड़ा करने के लिए। ओके, क्या लिखा है यहाँ पे? Highest level in the trading firm, corporate manager can perform all the functions such as order and trade related activities, report for all branches, trading member firm का, डीलर्स का भी, जो लोग पता लगा रहे हैं, जो डीलर होते हैं, जैसे कि मैं एक डीलर हूँ, इक्विटी एडवाइजर हूँ, डीलर जो करते हैं ऑर्डर प्लेस करते हैं किसी क्लाइंट का, तो उनका भी सारा कुछ वो देख सकते हैं। Along with this he can also define exposure limit of the branches of the firm वगैरह वगैरह, ठीक है। ब्रांच मैनेजर कौन होता है? कॉर्पोरेट मैनेजर के नीचे ब्रांच मैनेजर जो लेवल का आता है, ब्रांच मैनेजर होता है, उनके अंडर पे एक ब्रांच रहता है, उस पूरा ब्रांच का वो सारा कुछ देख सकता है। और डीलर कौन रहता है? डीलर होते हैं नॉर्मल डीलर्स, इक्विटी एडवाइजर्स या senior equity advisers, deputy dealers जो भी होते हैं वो ऑर्डर प्लेस करते हैं, एडवाइस देते हैं वगैरह वगैरह। तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है, एक बार आप रीडिंग पढ़ लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? क्लाइंट ब्रोकर रिलेशनशिप। एक क्लाइंट और एक ब्रोकर के बीच में रिलेशनशिप क्या क्या चीजों पे डिपेंड करता है। सबसे पहला केवाईसी। केवाईसी के बिना तो कोई क्लाइंट और ब्रोकर का रिलेशनशिप ही नहीं हो सकता। केवाईसी होगा, दोनों दोनों पे जान पहचान होगा, तभी एक धंधा आगे बढ़ेगा। ये धंधे की बात कर रहा हूं मैं। ये जब आप ये पढ़ रहे हैं तो ये वाला चैप्टर आपको रियल कॉर्पोरेट वर्ल्ड का यहां से स्टार्ट होता है, कैसे काम होता है। अब तक जो पढ़ा कोई भी मतलब सिंगुलर लेवल पे डीलिंग कर मतलब ट्रेडिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, लेकिन ये इस चैप्टर से अभी इंपॉर्टेंट शुरू होता है। आप अगर किसी कंपनी कॉर्पोरेट लाइन पे काम कर रहे हो एज एन इक्विटी डीलर, तो क्या क्या चीजें आप लोगों को दिमाग में रखना पड़ेगा, आपको एज एन ऑर्गेनाइजेशन अभी सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो ट्रेडिंग मेंबर कैसे जानेगा? केवाईसी के बारे में, एग्रीमेंट के बारे में, ठीक है, एग्जीक्यूशन ऑर्डर कैसे क्लाइंट्स दे रहा है, इन सारी चीजों के बारे में, ठीक है। एक बार आप पढ़ लीजिए, ये भी टाइमली पे इन पे आउट, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है रिलेशनशिप के बारे में। अच्छा, ऑर्डर टाइप्स एंड कंडीशंस, ठीक है, ये क्या होता है? Time conditions, price conditions, various various combinations of the above are allowed, provide flexibility to the users. मतलब क्या होता है, हर एक ब्रोकर के पास टाइम कंडीशंस, प्राइस कंडीशंस वाला सिस्टम जरूर होगा। इसका सिंपल मतलब हो गया प्राइस टाइम कंडीशंस मतलब हो गया इंट्राडे ऑर्डर, इमीडिएट, एक सेकंड क्या हो गया, टाइम कंडीशंस मतलब हो गया इंट्राडे ऑर्डर, ठीक है, इंट्राडे वाला order, delivery order, immediate order, उसके साथ साथ डे ऑर्डर, बता रहा हूँ क्या क्या है। प्राइस कंडीशंस हो गया limit order, SL order, market order, SL market order, ये सारे चीज। मतलब टाइम कंडीशंस मतलब इंट्राडे में ऑर्डर प्लेस करने के लिए जो सिस्टम होता है, डिलीवरी में जो होता है, इमीडिएट मतलब अभी के अभी ऑर्डर प्लेस होगा, नहीं तो नहीं होगा, ये वाला सिस्टम हर किसी के पास होता है। उसके साथ साथ ये वाला क्या था, इमीडिएट ऑर्डर के साथ साथ डे ऑर्डर, मतलब आप एक ऑर्डर प्राइस सेट कर दे, सारा दिन में एग्जीक्यूट होगा तो होगा, नहीं तो नहीं होगा, यही होता है इंट्राडे वाला, यही फलाना ढिमकाना, ये सारे चीज यहाँ पे लिखा हुआ है। प्राइस एक्शन, प्राइस कंडीशंस क्या होता है, limit order, SL order, market order, SL market order, मतलब हर किसी ब्रोकर के पास ये चार सिस्टम जरूर होगा। आप लिमिट पे ऑर्डर लगा सकते हैं, मार्केट पे, स्टॉप लॉस मार्केट पे और स्टॉप लॉस लिमिट पे, ठीक है। चलिए, टाइम कंडीशंस क्या है, डे ऑर्डर वही बताया मैंने जो इंट्राडे वाला ऑर्डर है, इमीडिएट और कैंसिल, आईओसी ऑर्डर जिसे कहते हैं, अभी के अभी लगाना होगा, नहीं तो नहीं लगेगा। याद रखिए जीटीटी ऑर्डर जो होता है हमेशा सब ब्रोकर के पास अवेलेबल नहीं भी हो सकता है, इसीलिए यहाँ पे ये मेंशन नहीं है। जीटीटी क्या है नहीं पता तो जाके गूगल पे एक बार सर्च कीजिए, आपका नॉलेज टेस्ट कर रहा हूं मैं। कमेंट बॉक्स में बताइए कि जीटीटी ऑर्डर क्या होता है, जरूर बताइएगा, ठीक है। प्राइस कंडीशन क्या है, same limit order, market order, stop loss order, उसके साथ साथ कहाँ गया स्टॉप लॉस मार्केट नहीं है अभी तो फिलहाल है भी नहीं है स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर, ठीक है।
यहाँ पे एक बार आप रीडिंग पढ़ लीजिए, ये सब आप लोगों को ज़रूर पता होगा। तो मैं इस बार में, इस बार वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा था, कवर नहीं कर पा रहे थे हम, तो ये सब मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, आप लोगों को पता ही होगा। अगर नहीं पता है, ये एकदम कॉमन सा चीज़ है, आप लोग एक बार रीडिंग पढ़ लीजिए या कमेंट पे पूछिए क्या नहीं पता है, मैं पर्सनली आपको बता दूंगा, ठीक है। ठीक है, ऑर्डर मैचिंग रूल्स, ये क्या होता है? In India F and O platforms offer an order driven market wherein orders match automatically on price time priority basis. अभी हमारा एफ एन ओ सेगमेंट ऐसा हो गया है ना, F and O segment future and options का डेरिवेटिव मार्केट का सेगमेंट ऐसा हो गया है कि इतना, इतना मतलब वॉल्यूम है कि ऑर्डर मैचिंग में मिसमैचिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं होता कि आपने ऑर्डर लगाया तीन रुपए पे और वो एग्जीक्यूट हुआ दो रुपए में, unless and until it is very illiquid counter, ठीक है, ये बात याद रखिए। तो ऑर्डर मैचिंग रूल्स में बेस्ट प्राइस आता है, within price by time priority आता है, बेस्ट प्राइस पे बाई होना, एवरेज प्राइस, कैरिंग कॉस्ट बहुत घट जाना, ये सारे चीज डिपेंड करता है, जो कि है डेरिवेटिव्स में। कैरिंग कॉस्ट तो पता ही होगा, फ्यूचर्स कैरी करने में, ऑप्शंस कैरी करने में जो जो कॉस्ट लगता है, कैरिंग कॉस्ट मतलब दो एवरेज बायर्स खड़े हैं, दो एवरेज सेलर्स, दो बायर्स खड़े हैं, दो सेलर्स खड़े हैं, इनके प्राइस को लेके एवरेज करके जो बेस्ट एवरेज प्राइस आता है वो एकदम जेन्युइन प्राइस होता है। उस प्राइस पे ना मिलके अगर किसी दूसरे प्राइस पे आपको मिल जाता है तो उसका डिफरेंस होता है कैरिंग कॉस्ट, वो बहुत अभी नॉमिनल हो रहा है। जितना लिक्विडिटी आएगा मार्केट पे कैरिंग कॉस्ट उतना घटता जाएगा, है ना, जितना इलिक्विड मार्केट होगा उतना कैरिंग कॉस्ट ज्यादा होगा। तो ये सारे चीज अभी अभी ठीक हो रहा है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्या है? प्राइस बैंड। प्राइस बैंड क्या होता है? अपर सर्किट, लोअर सर्किट, ठीक है, हर चीज का अपर सर्किट और लोअर सर्किट एक प्राइस बैंड होता है। जैसे index futures at ten percent of the base price, मतलब इंडेक्स का फ्यूचर अगर आप ट्रेड कर रहे हैं, इंडेक्स का अगर मान लीजिए आप nifty का फ्यूचर बेस कर रहे हैं, ठीक है, ट्रेड कर रहे हैं, तो फ्यूचर कहां पे जाकर रुक जाएगा? ऑप्शंस तो खैर अनलिमिटेड जाता है, लेकिन एक आप जरूर एक चीज आप नोटिस करेंगे, आपको लगता है कि ऑप्शंस अनलिमिटेड आप पैसा कमा सकते हैं, लेकिन आप अगर किसी ऑप्शंस का आ, कोई भी डिटेल्स पे जाके एक बार देखेंगे तो आपको नीचे जरूर मिलेगा एक प्राइस बैंड। मान लीजिए ऑप्शन पाँच सौ रुपये में घूम रहा है तो उसका दो बैंड है, जीरो तो हो ही गया, खत्म हो जाएगा, अपर में एक बैंड जरूर रहेगा कि साढ़े तीन हजार के ऊपर वो नहीं जा सकता, इसे कहते हैं प्राइस बैंड, ठीक है। इंडेक्स फ्यूचर में टेन परसेंट का बेस प्राइस का बैंड रहता है। इंडेक्स में जब आप फ्यूचर्स में ट्रेड करेंगे तो जो इंडेक्स होगा, जैसे पैंतीस हजार का, अगर मान लीजिए चालीस हजार का bank nifty है, ठीक है, चालीस हजार का टेन परसेंट चार हजार, चार हजार पॉइंट bank nifty ऊपर जाएगा तो bank nifty का फ्यूचर ट्रेड होना बंद हो जाएगा। कब तक? जब तक वो फिर से कूल ऑफ नहीं होता। For stock, for index and stock options, a contract specific price range band on its delta value is computed and updated on daily basis. Index का हमेशा टेन परसेंट का रहता है, लेकिन स्टॉक का अलग अलग रहता है, ठीक है, स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर्स का अलग अलग रहता है, ठीक है। ये एक बार रीडिंग पढ़ लीजिए आप सब लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? The trader work station, the market watch window. ये वाला जो पार्ट है, क्वेश्चंस एक भी नहीं आता है, लेकिन ये वाला पार्ट यहाँ पे जस्टिफाइड नहीं है, मतलब बोल के या फिर देख के आप नहीं समझ सकते कि क्या मतलब आप किसी भी एक ब्रोकिंग ब्रोकर पे जब यूज कर रहे हैं क्या क्या चीजें वहां पे होता है, tickle bar, tool bar, market watch, inquiry order, order trade window, system message वगैरह वगैरह, ये सारे चीज यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये ये पार्ट जो है ये सिर्फ रीडिंग पढ़ने के लिए है, और रीडिंग भी ना पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा आपको, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आता है selection criteria of stocks for trading. ये भी पार्ट मतलब आपको हर जगह ही दिखता ही है, बस ये दिखाने के लिए है, ठीक है। मतलब कौन सा अंडरलाइंग है, उसका फ्यूचर है कि नहीं है, एक्सचेंज में मिनिमम वैल्यू कितना है उसका, पर टिक साइज क्या है, point zero point zero five, ठीक है। ऑपरेशन रेंज मतलब दस परसेंट बेस प्राइस का, ट्रेडिंग का साइकिल क्या है, तीन मंथ होता है, near month, next month, far month, ठीक है। लास्ट ट्रेडिंग डेट क्या है, सेटलमेंट बेसिस क्या है, एम टू एम है या फाइनल सेटलमेंट है। टी प्लस वन ये बहुत इंपॉर्टेंट एक टॉपिक होगा। अभी हर किसी स्टॉक पे टी प्लस वन धीरे धीरे आ रहा है, पहले टी प्लस टू था, अभी बहुत सारे स्क्रिप्ट पे टी प्लस वन आ गया है। और रिसेंटली एक, अच्छा छोड़िए वो सब अलग बात है, एनीवेज तो टी प्लस अंदर का अंदर का बात है। तो टी प्लस वन धीरे धीरे आ रहा है मार्केट पे, ये रिवोल्यूशन हो जाएगा। अगर टी प्लस वन आना शुरू हो गया तो B T S T trade में मार्जिन लगना बंद हो जाएगा। बहुत बहुत टी प्लस वन पे B T S T, कितना B T S T trade margin की वजह से एग्जीक्यूट नहीं होता दोस्तों, आप लोगों को अंदाजा ना भी नहीं है। हम लोग फ्यूचर एंड ऑप्शंस पे बी टी एस टी करते हैं, इसलिए हमको रियल वैल्यू नहीं पता बी टी एस टी का। बी टी एस टी जब स्विंग ट्रेड पे कैश मार्केट पे आप करेंगे, कैश पे दस करोड़ का आप रिलायंस बाई करके गए, अगले दिन पाँच परसेंट ऊपर खुला, आप बेच नहीं पाएंगे क्योंकि आपके पास हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट मार्जिन नहीं रहेगा अगर आप पॉकेट खाली करके जाएंगे। तो ये सारे चीज़ बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं रियल लाइफ में, ये सारे ठीक धीरे धीरे ठीक हो रहा है। सेटलमेंट प्राइस क्या है, तो ये आप एक बार रीडिंग पढ़ लीजिए, ये क्वेश्चंस पे तो बिल्कुल नहीं आता, ये बस एग्जाम्पल है, आप जो रियल लाइफ में देख रहे हैं वही बुक में दिया हुआ है, ठीक है। ये सब चीज़ आप लोग एक बार देख लीजिए, यहाँ पे मुझे कुछ उतना इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है, कॉन्ट्रैक्ट साइज वगैरह वगैरह। क्या क्या साइट्स है हमारे इंडिया में, N S E India, B S E India, M C X X X dot com, ठीक है। यहाँ से इंपॉर्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट शुरू हो जाता है, तो ध्यान से देखिएगा, ध्यान हटाइएगा मत। Eligibility criteria for stock selection, ये जो स्टॉक सिलेक्शन है ये मैं कैश मार्केट की बात नहीं कर रहा हूँ। एफ एन ओ में आने के लिए एक स्टॉक के पास क्या क्या होना चाहिए। हर स्टॉक तो एफ एन ओ में ट्रेड नहीं करता है ना। आपको विप्रो का फ्यूचर ऑप्शंस मिल रहा है, ठीक है, आपको रिलायंस का फ्यूचर ऑप्शंस मिल रहा है, लेकिन आप अगर जाके मान लीजिए कोई एक कोई एक बहुत इलिक्विड स्टॉक जैसे कि एक्सेल हो गया, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए और नीचे अगर मैं बताऊँ जेनस पावर्स हो गया, इस तरह का स्टॉक्स का तो आपको फ्यूचर ऑप्शंस नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा, उसका कारण क्या है? रिलैक्स हो, इन तरह का, इस तरह का ऑप्शन स्टॉक्स का आपको फ्यूचर एंड ऑप्शंस नहीं मिलेगा। पीसी ज्वेलर्स कहाँ है, एफ एन ओ तो हर किसी स्टॉक्स में हो सकता है फिर, लेकिन किस किस स्टॉक्स सिलेक्टेड होगा इसी के लिए ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से बहुत अच्छा खासा क्वेश्चन आता है। क्या क्या क्वेश्चन आता है मैं भी वो अभी बता भी देता हूँ। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर स्टॉक्स, एक स्टॉक्स एफ एन ओ में आने के लिए उसके पास क्या क्या क्राइटेरिया होना चाहिए। The stock shall be chosen from amongst the top 500 stocks in terms of average daily market capitalization and average daily traded value in the previous six months on a rolling basis. मतलब जो स्टॉक एफ एन ओ में आना चाहेगा उसके पास देखिए स्टॉक्स तो हजारों है, nifty 500 है, nifty 100 है, nifty 200 है, nifty नेक्स्ट 100 है, नेक्स्ट 50 है, bank nifty वगैरह वगैरह। मार्केट में बीएसई में कितना मुझे याद भी नहीं है अभी कितना लिस्टेड स्टॉक्स है, हजार के ऊपर लिस्टेड स्टॉक्स है, हजार क्या दो ढाई हजार के ऊपर लिस्टेड स्टॉक्स है। इतने सारे स्टॉक्स में कौन सा स्टॉक्स एफएनओ में आएगा जो कि टॉप 500 में आएगा, किस बेसिक्स में, ना कि प्राइस। अब टॉप 500 में मतलब क्या, टॉप 500 मतलब क्या उसका डेली परसेंटेज चेंज नहीं, गेन लूजर्स नहीं, किस बेसिस में, on the basis of average daily market capitalisation. Market में जिसका जितना बड़ा कैपिटलाइजेशन होगा, एवरेज डेली बता रहा हूं, आज किसी स्टॉक का कैपिटलाइजेशन है 100 करोड़, कल अगर वो 10 करोड़ हो गया तो वो एवरेज डेली कैपिटलाइजेशन नहीं है। एवरेज डेली कैपिटलाइजेशन के हिसाब से अगर वो टॉप 500 में आता है, टॉप 500 में आएगा तो ही वो पहली बार एलिजिबल होगा एफएनओ में आने के लिए, ठीक है, ये बात याद रखिए। तो टॉप 500 में आना बहुत इंपॉर्टेंट है as an terms on average daily market capitalisation, ठीक है। नेक्स्ट लाइन क्या है, average daily traded value in the previous 6 months on a rolling basis. Average daily traded value जो होता है, हर रोज रिलायंस में इतना सौदा आता है, इंफोसिस में इतना सौदा आता है, तो इस तरह से एवरेज डेली जो ट्रेड वैल्यू होगा उसको भी उसमें टॉप 500 में आना होगा लास्ट 6 मंथ्स के रोलिंग बेसिस में। मतलब नियर मंथ का नेक्स्ट फ्यूचर आएगा, नेक्स्ट फ्यूचर आएगा, इस तरह से नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट आएगा। 6 मंथ का रोलिंग बेसिस पे उसको टॉप 500 की एवरेज डेली ट्रेडेड वैल्यू में आना होगा, तो वो एलिजिबल होगा। नेक्स्ट क्या है, The stocks median quarter sigma order size, मतलब MQSOS over the last 6 months shall not be less than, समझा रहा हूँ, shall not be less than 10 lakh rupees. MQSOS ये क्या है, MQSOS क्या है, बहुत डीप एक चैप्टर है, मीडियन एवरेज मीडियन बहुत सारा चीज यहाँ पे डिपेंडेंट है, मैं शॉर्ट पे समझाने की कोशिश आपको करता हूँ। MQSOS हो गया कि एक स्टॉक में कितना रुपए का आप सौदा लेंगे तो उसके प्राइस को आप मैनिपुलेट कर पाएंगे। समझ गए, एकदम सीधी बात में। जैसे हम बोलते हैं ना कि यहाँ पे प्राइस मैनिपुलेशन हो रहा है, यहाँ पे इतना प्राइस आ रहा है, तो एक स्टॉक में कितना रुपए इन्वेस्ट करने पे उसका प्राइस एक रुपए हो, उसका डेल्टा के हिसाब से, उसका उसी कैलकुलेशन जो, देखिए अभी कैलकुलेशन तो मुझे नहीं आता, ये, ये मैं स्टैट, स्टैटिस्टिक्स का बंदा नहीं हूँ तो मुझे वो कैलकुलेशन नहीं आता, लेकिन मैं आपको वास्ट एक ओवरव्यू बता रहा हूँ। MQSOS जो होता है, कितना रुपए आप अगर लगाएंगे एक बार में, एक सौदा में आप पंच करेंगे कितना रुपए, कितने का ऑर्डर वैल्यू, कितना वैल्यू, तो आप एक प्राइस का मैनिपुलेट कर पाएंगे। मान लीजिए इस हिसाब से अगर किसी स्टॉक का MQSOS नहीं होता, मान लीजिए किसी स्टॉक का MQSOS एक है, तो एक रुपए तो हमारे लिए बहुत इजीली एक्सेसिबल है। हम अगर हजार रुपए लगा देंगे तो हजार पॉइंट उसका इधर उधर हो जाएगा, है ना, तो इजीली मैनिपुलेट हो जाएगा। इसलिए बोलते हैं जो स्टॉक का जितना हाई कैपिटलाइजेशन है मार्केट पे, जिसका जितना हाई फ्लो, फ्री फ्लोट कैपिटलाइजेशन है, मार्केट वैल्यू है, उसको मैनिपुलेट करना उतना ही टफ है। Reliance can't be easily manipulated, whereas you know whereas what is easily can be manipulated. तो इस तरह के चीजों के लिए ना एक रूल्स बनाया जाता है। तो MQSOS क्या है, कितना रुपए डालने पे एक पॉइंट इधर उधर हो सकता है एक स्टॉक।
वो वाला चीज एफएनओ में आने के लिए shall not be less than ten lakh rupees, मतलब किसी स्टॉक पे अगर दस लाख रुपए से कम डालने पे एक रुपए इधर उधर हो जाता है तो उसको ऑप्शंस पे नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि मैं एक स्टॉक ऑप्शन ले लूँगा भर भर के, भर भर के, और किसी को बोल दूँगा भाई मेरे लिए दस मिनट के लिए बस ऑर्डर पंच करके दो मिनट बाद निकाल दे, तो वो पंच में ऑर्डर मैनिपुलेट हो जाएगा, मेरा स्टॉक ऑप्शंस बढ़ जाएगा, मैं निकाल लूँगा पैसा, वो निकाल लेगा। बच्चों का खिलौना थोड़ी है ना ये दोस्तों। तो ये सारे चीजें इसीलिए यहाँ पे बहुत सारे पैरामीटर्स रहते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, किसी स्टॉक का दस लाख रुपए मिनिमम होना चाहिए उसके प्राइस को मूवमेंट करवाने में। इसीलिए बोलते हैं रिटेल ट्रेडर्स उतना मार्केट को मैनिपुलेट कैसे करेंगे हम लोग। आपके पास कितना होगा, एक करोड़ होगा, ठीक है, दो करोड़, दस करोड़ होगा, सौ करोड़ होगा। आप कितना सौ करोड़, दस करोड़, बीस करोड़ रुपए से कितना मैनिपुलेट कर पाएँगे इन्फोसिस जैसे काउंटर्स को? याद रखिए हमेशा ये चीजें, ठीक है। तो यही पे वही लिखा है, एक बार रीडिंग पढ़ लीजिए आप। तीन number point, A number point क्या था हमने डिस्कस कर लिया, बी नंबर हमने डिस्कस कर लिया। ए नंबर टॉप 500 पे आना होगा एवरेज डेली मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से और अपना एवरेज डेली ट्रेडेड वैल्यू के हिसाब से लास्ट सिक्स मंथ्स का। उसका एम क्यू एस ओ एस जो median quarter sigma order size है, जो कि एक मतलब कितना वैल्यू डालने पे उसका एक प्राइस बढ़ेगा, वो मिनिमम दस लाख होना चाहिए। और तीसरा क्या है, the market wide position limit M W P L. Market wide position limit का सिंपल सा एग्जाम्पल है, कितना पोजीशंस मार्केट पे खड़ा हुआ है, ठीक है। In the stock shall not be less than three hundred crore, ये इन द स्टॉक मतलब मार्केट वाइड पोजीशंस लिमिट एक स्टॉक का अगर तीन सौ करोड़ से कम है तो वो एफ एन ओ में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि वो फिर बहुत इलिक्विड हो जाएगा। तीन सौ करोड़ मतलब एक जो करोड़पति होगा, जो एक करोड़ किसी के पास होगा, सौ आदमी अगर होगा तो सौ करोड़ तो ऐसे ही हो गया। सौ आदमी से पचास बाई कर रहा है, पचास सेल कर रहा है, प्राइस ही नहीं मिलेगा दोस्तों। और, और अगर सौ करोड़ सौ आदमी हो जिनके पास एक करोड़ होगा और अस्सी बाई कर रहे हैं, बीस सेल कर रहे हैं, क्या होगा उस स्टॉक का? तो मतलब बहुत कुछ हो जाएगा उस स्टॉक का। तो इसीलिए बोलते हैं कि मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट जो होता है M W P L, F N O में आने के लिए उस स्टॉक का मिनिमम तीन सौ करोड़ होना चाहिए, ठीक है, ठीक है। ये आप एक बार रीडिंग पढ़ लीजिए, ये वाला लाइन आप इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं। Okay, continued eligibility criteria for stocks in equity derivatives. ये क्या था? एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब ये होना ही चाहिए उसको एंट्री करने में। सपोज ये सारे पैरामीटर्स एक स्टॉक्स ने फुलफिल कर दिया तो वो एफ एन ओ में आ गया, वो एफ एन ओ में आ गया है, वेरी गुड। अब उसको तो वहां पे बने भी रहना है ना। आपके, आपने कभी ऐसा देखा है कि इन्फोसिस तीन महीने के लिए गायब है एफ एन ओ से? ऐसा तो नहीं हुआ, उसको तो बने भी रहना होना ना वहां पे। तो उसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, कंटिन्यूएशन के एलिजिबिलिटी क्या है, थोड़ा सा यहाँ से घटा देता है। जैसे कि आप एक बार अगर पास कर लेते कोई एक एग्जाम NISM का ही, नेक्स्ट बार आपको अपना, जैसे सिंपल एग्जाम्पल, आप NISM जैसे एट पास करेंगे उसके बाद तीन साल के बाद आपको एक रिटेस्ट देना पड़ेगा। लेकिन इस बार क्या है, आपको फुल टेस्ट नहीं देना पड़ेगा, एक इवेल्युएशन सर्टिफिकेट होने से ही हो जाएगा, मतलब आप अपडेटेड है। तो ये सारे छूट कंटिन्यूएशन पे मिलता है। उसमें जो कंटिन्यूएशन का क्राइटेरिया होता है वो थोड़ा सा रिलैक्सेशन है उसमें। जैसे M Q S O S eligibility के लिए क्या था? दस लाख, यहाँ पे M Q S O S है पाँच lakh. M W P L market wide position था, मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट था तीन सौ करोड़, कंटिन्यूएशन के लिए है दो सौ करोड़। और the stocks average monthly turnover in derivative segment over the last three months shall not be less than hundred crore. मतलब ये स्टॉक का जो भी स्टॉक कंटिन्यूएशन में जाना चाहता है उसका लास्ट तीन महीने का डेरिवेटिव्स का वॉल्यूम सौ करोड़ से कम होना नहीं चाहिए। मतलब सपोज ये वाला पॉइंट को आप अगर इग्नोर करते हैं, सब कुछ एक स्टॉक कर दिया, ठीक है, वो उसका 500 टॉप 500 एवरेज वॉल्यूम में आ गया मार्केट कैपिटलाइजेशन वाले में, उसके पास M Q S O S दस लाख से ज़्यादा है, उसके पास M W P L market wide position limit तीन सौ करोड़ से ज़्यादा है, आ गया। उसके बाद दो महीने उसके पास ट्रेड हुआ, लेकिन उसके बाद आप देख रहे हैं कि उसका तीन महीने में टर्नओवर सौ करोड़ से कम है। मतलब क्या है दोस्तों, मतलब सिंपल है, लोग उसमें इंटरेस्टेड नहीं है तो वो स्टॉक एफ एन ओ में और नहीं रहेगा, ठीक है। जैसे बहुत सारे स्टॉक्स एफ एन ओ से चले गए हैं। तो ये कंटिन्यू कंटिन्यूटी एलिजिबिलिटी है, ठीक है, इसका एक क्राइटेरिया है। तो ये सारे चीज़ आप एक बार फिर से रीडिंग पर लीजिए। मैंने आपको वास्ट टॉपिक समझा दिया, अभी आपको रीडिंग पढ़ के बस अपने ब्रेन में रखना है। ब्रेन में इस तरह से रखिए कि एकदम गद जाए। If a stock fails to meet this retention criteria तो वो फिर एफ एन ओ पे कंसिडर नहीं होगा, उसको निकाल देंगे। रीइंट्रोडक्शन ऑफ ड्रॉप स्टॉक, इसे भी डिसाइड करता है कि अगर कोई स्टॉक ड्रॉप हो जाता है, बैन बोल नहीं रहा हूँ, मतलब खत्म हो गया, एफ एन ओ में ही नहीं है, तो उसको आने में बहुत सारे कंडीशंस होते हैं जो सेबी अप्रूवल देगा, एक्सचेंज अप्रूवल देगा तो ही होगा, ठीक है। Selection criteria of index for trading, ये हम बात कर रहे थे इंडेक्स का, नॉट स्टॉक्स का, नॉट इंडेक्स का। स्टॉक्स का हो गया, स्टॉक्स आप समझ गए। अभी इंडेक्स में देखते हैं, इंडेक्स में भी तो ऑप्शंस एंड फ्यूचर्स होता है, उनका क्या क्राइटेरिया होता है। जैसे बहुत सारे इंडेक्स है ना, nifty फिफ्टी है, nifty नेक्स्ट फिफ्टी है, nifty हंड्रेड है, bank nifty है, nifty I T है, nifty फार्मा है, nifty ऑटो है, Nifty metal, Nifty bank, Nifty realty, Nifty energy, Nifty green, बहुत सारा कुछ है। तो इनमें से कौन सा इंडेक्स पे ही हम ट्रेड कर सकते हैं? सेंसेक्स पे क्यों नहीं, nifty में ही क्यों, nifty फिफ्टी में ही क्यों, nifty हंड्रेड में क्यों नहीं? कभी तो, कभी तो क्वेश्चन आया होगा ना आपके दिमाग में जी क्यों nifty फिफ्टी और bank nifty में का ही ऑप्शंस एंड फ्यूचर्स होता है, nifty आईटी का क्यों नहीं होता ऑप्शंस? होता तो बहुत कुछ हो सकता था, लेकिन क्यों नहीं होता है? सेम है eligibility criteria of indices, highlight कर देता हूं। The exchange may consider introducing derivative contracts on index if weightage of constituent stocks of the index which in, are individually eligible for derivatives trading is at least 80%. मतलब क्या हो गया, जैसे कि पहले एग्जांपल से समझाता हूं, उसके बाद क्लियर भाषा में बोलते हैं। nifty फिफ्टी में जितना भी स्टॉक्स है मिनिमम अस्सी परसेंट, अस्सी, एट्टी परसेंट स्टॉक्स का डेरिवेटिव्स एक्टिवेट है। मतलब nifty फिफ्टी का एट्टी परसेंट, एट फाइव या फोर्टी, चालीस स्टॉक्स का मिनिमम चालीस स्टॉक्स का आपको देखने को मिलेगा डेरिवेटिव्स एक्टिवेट है। नहीं होता तो वो nifty फिफ्टी एलिजिबल नहीं होता डेरिवेटिव सेगमेंट पे आने के लिए। मतलब क्या हो गया, जो भी इंडेक्स होगा उस इंडेक्स पे At least 80% stocks, at least 80% stocks eligible होना चाहिए एफएनओ में रहने के लिए, तो ही वो वाला इंडेक्स जो स्टॉक्स, उस स्टॉक्स से जो इंडेक्स बनेगा उस पर ट्रेडिंग हो सकता है एफएनओ में, ठीक है। उसके साथ साथ क्या है, no single ineligible stock in the index shall have a weightage of more than 5% in the index. मतलब मान लीजिए 40% स्टॉक तो हो गया कि उनके पास एफएनओ है तो वो इंडेक्स आने वाला है, लेकिन किसी एक स्टॉक जिसका एफएनओ नहीं है उसका अगर उस इंडेक्स पे वेटेज 5% से ज्यादा हो गया तो इंडेक्स खराब हो जाएगा, इंडेक्स को फिर नहीं मिलेगा अपना एफएनओ का सर्टिफिकेट, एफएनओ का एक्टिवेशन, ठीक है। मतलब क्या हो गया, कोई एक इंडेक्स है उसके पास 100 शेयर है तो लग मिनिमम 80 शेयर्स एलिजिबल होना चाहिए खुद के एफएनओ के लिए, ठीक है। खुद के एफएनओ के लिए एलिजिबल कैसे होंगे, जब ये सब क्राइटेरिया फॉलो कर देंगे। तो खुद के एफएनओ के लिए एलिजिबल होगा मिनिमम 80 स्टॉक्स, तो इसका फर्स्ट टिक है, ये इंडेक्स एलिजिबल हो गया। उसके साथ साथ कोई अनएलिजिबल स्टॉक जो कि एलिजिबल नहीं है उसका वेटेज ये वाले इंडेक्स पे 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, होगा तो ये नहीं होगा। ये दो एलिजिबिलिटी आएगा तो ही वाला वो वाला इंडेक्स पूरी तरीके से एफएनओ के लिए अप्रूव होगा, ठीक है। The exchange shall check whether the index continues to meet this aforesaid eligibility on a monthly basis. Her month ये चेकिंग किया जाता है, ठीक है। आप रीडिंग पढ़ लीजिए, ये वाला पार्ट भी आपको इजीली और समझ में आ जाएगा, ठीक है। Adjustments of corporate actions. Corporate actions क्या होता है, सिंपल वे में कॉर्पोरेट एक्शंस होता है bonus, dividend, splits, demerger, amalgamation, merger, जो जो कॉर्पोरेट एक्शन होता है, कॉर्पोरेट डिसीजंस होता है, उसे कहते हैं कॉर्पोरेट एक्शन। सिंपल वे, जब भी कोई एक्शन होगा वही कॉर्पोरेट एक्शन होगा। स्टॉक्स के क्षेत्र में बात कर रहा हूं मैं, और आपको रियल लाइफ में क्या मिलेगा देखने को, कॉर्पोरेट एक्शन जब होता है तो उस स्टॉक का ई मार्जिन पोजीशन नहीं रहता, एक्सपोजर बुक नहीं रहता है, उसका एफएनओ बंद किया जाता है कुछ दिनों के लिए, उसमें ट्रेडिंग बंद किया जाता है, नहीं तो मैनिपुलेशन बहुत ज्यादा हो सकता है। यहाँ पे यही लिखा हुआ है। एडजस्टमेंट कैसे किया जा सकता है, the basis for any adjustment for corporate action shall be such the value of the position of the market वगैरह वगैरह, आप पढ़ लीजिए, यहाँ पे यही लिखा हुआ है। Any adjustment for corporate action shall be carried out on the last day on which a security is traded on a come basis in the underlying cash market after the closing of trading hours. Corporate action अगर कल है, 2 तारीख को है, तो 1 तारीख का क्लोजिंग प्राइस आएगा, क्लोजिंग प्राइस के बाद उस प्राइस के ऊपर उस प्राइस के ऊपर एडजस्टमेंट आएगा। कॉर्पोरेट एक्शन 2 तारीख को है तो उस प्राइस के ऊपर एडजस्टमेंट होगा। जैसे कि मान लीजिए किसी शेयर 100 रुपए में ट्रेड कर रहा है और उसने 5 रुपए का डिविडेंड देने का फैसला किया है 2 तारीख को, और ये 100 रुपए पे क्लोज किया है 1 तारीख को, तो 2 तारीख को ये खुलेगा 95 में। ये 5 रुपए इसका घटाना, ये 5 रुपए तो इसका माइनस हुआ, इसे ही एडजस्टमेंट कहते हैं, इसे ही एडजस्टमेंट, माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा, I am so sorry, इसे ही एडजस्ट एडजस्टमेंट कहते हैं एक कॉर्पोरेट एक्शन के ऊपर, जो कि last trading price last trading days का नेक्स्ट डे में एडजस्ट होकर खुलेगा। ये यहाँ पे यही लिखा है, आप एक बार देख लीजिए। Strike price position market lot multiplier कुछ भी एडजस्ट हो सकता है। मार्केट लॉट मल्टीप्लायर मतलब लॉट साइज घट सकता है। अगर कोई स्टॉक स्प्लिट हो रहा है तो उसका लॉट साइज चेंज होगा। जैसे हजार रुपए का स्टॉक है, 250 का लॉट साइज है, ठीक है, ये स्प्लिट हो गया टेन इस टू वन पे, ठीक है, मतलब दस शेयर अभी, माफ कीजिएगा वन इस टू टेन पे, क्या क्या बता दिया मैंने, वन इस टू टेन पे इस ये स्प्लिट हो गया है, ठीक है, मतलब एक शेयर अभी दस शेयर में आ जाएगा, तो इसका वैल्यू आ गया एक सौ, तो इसका मल्टीप्लायर तो अभी 250 नहीं रहेगा, इसका आप देखेंगे मल्टीप्लाई हो जाएगा लॉट साइज 2500 का, क्योंकि वो वैल्यू तो उसको एडजस्ट करना पड़ेगा ना। तो ये सारे चीज ही आपको एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। क्या क्या होता है कॉर्पोरेट एक्शन? यही होता है bonus, right issue, demerger, merger, amalgamation, split, consolidation, hive off, warrant, secured premium notes, extraordinary dividends. Extraordinary dividends क्या है, इसके बारे में कभी सुना है? डिविडेंड्स तो हो गया दोस्तों नॉर्मल डिविडेंड्स, एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिविडेंड्स मुझे याद नहीं आ रहा है ऐसा कुछ केसेस हुआ था कि नहीं, शायद मुझे थोड़ा प्रेशर देना पड़ेगा दिमाग में। एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिविडेंड्स मतलब हो गया कोई डिविडेंड अगर अपने मार्केट वैल्यू के 10% के ऊपर डिविडेंड दे रहा है, एक स्टॉक है हजार रुपए का, सौ रुपए तक डिविडेंड नॉर्मल डिविडेंड है, एक सौ दस रुपए डिविडेंड देगा तो वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिविडेंड होगा, और अगर वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिविडेंड हुआ तो उसके स्ट्राइक प्राइस, उसका मार्केट प्राइस, सब कुछ में एडजस्ट आएगा। ये सारी चीज आपको नहीं लगेगा, फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ। बोनस स्टॉक स्प्लिट कंसोलिडेशन क्या है ये एक बार पढ़ लीजिए, आपको तो पता ही है बोनस क्या होता है। बोनस में आएगा टेन इस टू वन, दस शेयर की जगह पे आपको एक शेयर फ्री में मिलेगा तो ग्यारह शेयर हो जाएगा आपको। Ratio A is to B, A plus B by B, ये लिखा हुआ है यहाँ पे, आप देख लीजिए, ठीक है। Stock splits and consolidation, split हो गया स्टॉक या फिर जोड़ दिया दो स्टॉक को मिलके एक कर दिया, ये सारे कॉर्पोरेट एक्शंस होते हैं। डिविडेंड्स, अच्छा यहाँ पे लिखा भी है, dividends which are below ten percent of the market value of the underlying should be deemed ordinary dividend. उसके ऊपर अगर जाएगा तो वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिविडेंड हो जाएगा, एक्स्ट्राऑर्डिनरी पे मार्केट पे <clears throat> बहुत कुछ एडजस्ट हो जाएगा। ये सारे चीज इन्वेस्टमेंट बैंकर्स देखते हैं, आपको इसमें दिमाग लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ना तो आपको रियल लाइफ में यूज मिलेगा, ना तो क्वेश्चन आता है उतना ज्यादा। तो एक बार आप देख लीजिए। एजीएम क्या है? एनुअल जनरल मीटिंग, ये शॉर्ट फॉर्म है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट क्या है? पोजीशंस लिमिट। पोजीशंस लिमिट क्या है, इसको आपको फुल खुद को रीडिंग पढ़ना पड़ेगा, मैं फिर से एक बार बता देता हूँ। पोजीशंस लिमिट हो गया client level, trading member, professional member, इनके पास क्या-क्या लिमिट रहता है पोजीशंस बनाने का। जैसे क्लाइंट लेवल, हम और आप क्लाइंट लेवल हो गए, हमारा एक लिमिट रहता है पोजीशन बनाने का, आप अंधाधुंध पैसा नहीं लगा सकते stock market पे, फिर आप पे सवाल उठेगा, आप पे जांच पड़ताल होगा, तो ये सारे चीज आपको मेंटेन करना पड़ेगा और आप कर भी नहीं सकते, एक नॉर्मल आदमी के लिए वो बहुत मुश्किल है।
क्योंकि हम एच एन आई नहीं है, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स नहीं है। तो क्लाइंट लेवल का एक लिमिट क्या है, पोजीशन लिमिट का one percent of the free float market capitalisation, five और five percent of the open interest in derivative contracts. मतलब अगर सौ कॉन्ट्रैक्ट किसी ऑप्शंस का, किसी स्टॉक या इंडेक्स का खड़ा हुआ है, तो हम पाँच के ऊपर जैसे ऑर्डर लगाएँगे हमारे ऊपर मतलब वो ऑर्डर लगेगा नहीं। एज अ क्लाइंट लेवल जब भी हमारे पास आईडी होगा तो उस पर लगेगा नहीं, और फिर जब आप लगा भी देंगे आप पे सवाल भी उठेगा। और ये तो हो गया आपका डेरिवेटिव सेगमेंट में पाँच परसेंट के ऊपर, और one percent of the free float market capitalisation. अगर किसी स्टॉक का फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन चार सौ करोड़ है और आपने वन परसेंट मतलब हो गया इसका चार करोड़ के ऊपर एक बार में ऑर्डर लगा दिया तो वो ऑर्डर लगेगा नहीं, वो आपका लिमिट होगा। सेम चीज एक ट्रेडिंग मेंबर का क्या है, आप यहाँ पे एक बार रीडिंग पढ़ लीजिए, ये वाला एक बार आप रीडिंग पढ़ लीजिए, ये ये वाला ये तीन चीजें तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, पूरा रीडिंग पढ़ लीजिए, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ, मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आप लोगों को बता रहा हूँ, पूरा एटलीस्ट एक बार तो आपको रीडिंग पढ़ना ही पड़ेगा। और यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है जो आप एक बार रीडिंग पढ़ के नहीं समझ सकते। यही यहाँ पे ये लिखा हुआ है, टी बिल सिमिलर इंस्ट्रूमेंट्स क्या है यहाँ पे, short position index not exceeding the F I I's holding. अच्छा ये क्या है, short position in index derivatives not exceeding the F I I's M F holdings of stocks. समझ गया, मतलब यहाँ पे कुछ लिमिटेशन आता है। लिमिटेशन क्या है, कोई भी, कोई भी म्यूचुअल फंड का जो मेंबर है, कोई भी म्यूचुअल फंड अपना शॉर्ट पोजीशन नहीं बढ़ा सकता अपने होल्डिंग से ज्यादा। मतलब मार्केट पे शॉर्ट करके उतना ज्यादा नहीं चल सकते। मतलब क्या हो गया, आप होल्डिंग बेचिए, फिर शॉर्ट पोजीशन मत बनाइए, होल्डिंग बेच के चल सकते हैं, लेकिन हेजिंग आपको सपोज एक म्यूचुअल फंड हाउस के पास सौ करोड़ का पोजीशन बनाया हुआ है तो वो सौ करोड़ के वैल्यू के ज़्यादा शॉर्ट नहीं बना सकता। ये वाला चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, आप एक बार पढ़ लीजिए। ये क्या लिखा है, using daily newspaper to track future and options, just ignore it. ये जस्ट लिखा हुआ है कि न्यूज़पेपर में भी आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस को ट्रैक कर सकते हैं। पॉजिटिव ट्रेंड या क्या information on trends in F and O market, इस तरह का ट्रेंड देखेंगे तो हो गया काम। पॉजिटिव ट्रेंड क्या है, it gives information about top gainers of the future market, ये तो बस न्यूज़ हो गया, ये सारे चीज़ उतना ये चीज़ नहीं रहा है। अच्छा चैप्टर इतना जल्दी खत्म हो गया है, चलिए बढ़िया है, फटाफट से कल एक और चैप्टर ले आएँगे हम, क्योंकि चैप्टर वाइज अगर नहीं करेंगे, अभी अगर ये भी चैप्टर कर देंगे तो आपके दिमाग से थोड़ा सा बाहर हो सकता है वो। Introduction to clear and clearing and settlement system, इस चैप्टर से भर भर के क्वेश्चंस आते हैं, इस चैप्टर से तो भर भर के क्वेश्चंस आते हैं। सेटलमेंट क्लियरिंग मेंबर्स के आ, मतलब क्लियरिंग मेंबर्स का, अपना ट्रेडिंग मेंबर्स का क्राइटेरिया होता है ना, हर कोई तो क्लियरिंग मेंबर नहीं बन सकता, कितना करोड़ देना पड़ेगा तो ही क्लियरिंग मेंबर बन पाएगा। तो ये सारी चीजें नेक्स्ट चैप्टर में हम बात करेंगे। आज के लिए आप ये वाला वीडियो फिर से देखना चाहते हो तो देखिए, अब थोड़ा सा और डेप्थ पे हम जितना चैप्टर्स बढ़ रहा है हम ऑर्गेनाइजेशन लेवल में डेप्थ पे जा रहे हैं, ठीक है। अभी क्या है ना, अभी अब कोई अगर ट्रेडर होगा तो उसको क्लियरिंग मेंबर जानने की जरूरत नहीं है, उसको ये सब जानने की जरूरत नहीं है, वो ट्रेडिंग करेगा सो जाएगा, उठेगा ट्रेडिंग करेगा सो जाएगा, वो पर्सनल लेवल का हो गया। लेकिन आपको अगर ऑर्गेनाइजेशन कॉर्पोरेट लेवल पे जाना है तो आपको ये सारी चीज़ें जानना पड़ेगा। आपका क्लाइंट जब आपसे पूछेगा कि सर मेरा आ, मैंने तो सौ रुपये का सौदा लगाया था तो ये सौदा ऑटोमेटिक काट कैसे गया, तो आपको वो बोलना पड़ेगा कि उनका मार्जिन में क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको बताना पड़ेगा, नहीं तो आपका धंधा चौपट हो जाएगा। तो ये सारे चीज़ें as an equity advisor, as an equity dealer, senior equity जो भी हो, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा जो अपना career at least stock broking industry में देखना चाहते हैं, ठीक है, एज एन कॉर्पोरेट। और मैं क्या बोल रहा था शुरू से, ये सारी चीज़ पढ़िए, एटलीस्ट छः महीने काम कीजिए, आपको इतना नॉलेज मिलेगा प्रैक्टिकल फील्ड में दोस्तों, मैं आपको बता नहीं सकता। ट्रेडिंग आप सीख जाएंगे, आपका प्रैक्टिस का गेम है। ट्रेडिंग कुछ नहीं है, ट्रेडिंग बस माइंडसेट स्किल सेट का गेम है। स्किल सेट बन जाएगा छह महीने में, प्रैक्टिस आपको ले जाएगा उस लेवल तक, प्रैक्टिस ऑटोमेटिक आ जाएगा, लेकिन आपके पास जो इतना आउटसाइड नॉलेज रहेगा वो आपको बहुत हेल्प करेगा। मैं खुद पर्सनली बोल रहा हूँ, मेरा ट्रेडिंग स्टाइल बहुत चेंज हुआ है। एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करते करते मेरा ब्रॉडर व्यू बहुत चेंज हुआ है। मैं सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस पे अभी खड़ा नहीं रहता, उसके साथ साथ क्या क्या सेक्टर्स रहते हैं, क्या क्या बहुत सारे चीज़ें, जैसे चॉपी मार्केट्स पे आप कैसे ट्रेडिंग करेंगे, आपका कोई स्ट्रेटजी काम नहीं करेगा। लेकिन एक फंड मैनेजर, एक एक रियल टाइम ट्रेडर कभी भी चॉपी मार्केट हो या साइडवेज हो या ट्रेंडिंग हो, वो बैठे नहीं रहेगा, वो उसको अपना मनी रोल ओवर करना है, ठीक है, वो ज़रूर ट्रेडिंग करेगा। हम बोलते हैं ना कि अपना ट्रेडिंग आएगा, हमारा सेटअप आएगा तो ही हम ट्रेड करेंगे, एब्सोल्युटली बिल्कुल सही कहा। लेकिन चॉपी मार्केट अगर 10 दिन रह गया, मंदी का बाजार है, 10 दिन वॉलेटाइल, इंडिया विक्स 20 पे कैसे ट्रेडिंग करना है, ये सारे चीज़ें सिर्फ स्ट्रेटजीज नहीं, माइंडसेट आपको ठीक करेगा। और मैं आपको बता रहा हूँ, जितना भी बड़ा ट्रेडर से यूट्यूब में हो गया, रियल लाइफ में हो गया, वो किसी ना किसी ऑर्गेनाइजेशन के जुड़े थे, उसके साथ अपना करियर स्टार्ट किए हैं, उनके साथ बड़े हैं, अपना खुद का पोर्टफोलियो, दूसरों का पैसा बनाया है उन्होंने। दूसरों का पैसा आप अगर बना पाएंगे तो खुद का पैसा आप बहुत इजीली बना पाएंगे। ये मेरा थिंकिंग है, I can be wrong, but मैं तो यही सोच के जा रहा हूँ, आगे जा रहा हूँ, तो आप लोगों को भी यही बता रहा हूँ क्योंकि मुझे रिजल्ट्स दिख रहा है, बहुत सारा रिजल्ट्स मुझे दिख रहा है। और एक चीज़, इन instagram रील्स को मतलब बहुत सारे नेगेटिव रील्स अभी देख रहा हूँ मैं। नेगेटिव रील्स मतलब हो गया, बहुत लोग, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है कि बड़े बड़े यूट्यूबर्स, इन्फ्लुएंसर इस तरह से रील्स बना रहे हैं कि क्या जॉब करना है, क्या गवर्नमेंट जॉब करना है, ट्रेडिंग में आओ, मतलब क्या तुम्हारा सैलरी हम एक घंटे में कमाते। This is wrong, don't fall for this traps. एक बात हमेशा याद रखिए, आप जब तक आप जब तक इस तरह का एक्सपेक्टेशन लेके ट्रेडिंग इंडस्ट्री में आएंगे, आपका पैसा डूबने ही वाला है। एक ट्रेडर, एक डिसिप्लिन ट्रेडर जो होता है वो बहुत अलग किस्म का होता है। आप किसने कहा आप ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करते करते आपका ट्रेडिंग करियर शुरू नहीं कर सकते? आपको कैपिटल चाहिए, आपको नॉलेज चाहिए, आपको काम करना ही पड़ेगा। बी प्रैक्टिकल, ठीक है। वो वो सिंड्रेला वाला दुनिया से निकली है दोस्तों, और वो सारे रील्स को देख के over motivated, over excited, over hype मत होइए। ये बहुत हार्ड लाइन है।
यहाँ पे सिर्फ एक परसेंट लोग भी नहीं जीत पाते। हम we are competing against the 99% smart, we are competing against the 99% people, ठीक है। मतलब उनमें से इतना स्मार्ट पर्सन है, पीपल्स है, स्मार्ट पीपल है इस इंडस्ट्री में, एक परसेंट लोग जीतते हैं और हम उनके जेब से पैसा लाना चाहते हैं, तो हमको बहुत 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 शार्पली ट्रेड करना पड़ेगा। उसके लिए आपको हर एक नॉलेज जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए लास्ट का चार पाँच मिनट बहुत ज़्यादा लंबा कर दिया इन सारे ज्ञान लेक्चर्स से, तो इनको इग्नोर भी कर सकते हैं और जो अभी तक नहीं सुने वो लोग ही बहुत अच्छे लोग हैं। तो आज के लिए वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ। नीचे मॉक टेस्ट का दोनों PDF दिया हुआ है, जाइए एक बार प्रैक्टिस कीजिए। नेक्स्ट वीडियो दो दिन में लाने की बहुत कोशिश कर रहा हूँ मैं, थोड़ा सा काम भी आ जाता है ऑफिस के बाद, खुद का खुद का रिसर्च वगैरह बहुत मतलब हेक्टिक हो गया है, लेकिन ईएमआई लेना है, चुकाना तो पड़ेगा, वादा किया है करने का तो करूँगा ज़रूर। आप लोगों के लिए हफ्ते में दो या तीन NISM का वीडियो मैं ज़रूर लाऊंगा। क्या है ना, हर रोज़ डेली एनालिसिस का भी वीडियो आता है, अगर वो नहीं आता तो तो फिर कोई बात ही नहीं होता, लेकिन प्रेशर तो लेना ही पड़ेगा दोस्तों। तो मेरा इस प्रेशर के लिए बदले में आप, आपसे मैं, मुझे क्या चाहिए, बस एक या दो लाइक मार दीजिए, subscribe कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। आज के लिए वीडियो यही खत्म करता हूँ। नीचे लिंक पे सारा कुछ मिल जाएगा आपको, जाइए जाके डाउनलोड कीजिए, पढ़िए, दो तीन दिन में नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा और ध्यान से पढ़िएगा। चलिए take care, bye bye and good night.